नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Tecno Spark 20 vs Tecno Spark 20 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Spark 20 में 6.44 इंच जबकि Spark 20 Pro में 6.63 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Spark 20 में 2.98 इंच जबकि Spark 20 Pro में 3 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Spark 20 में 194 ग्राम्स जबकि Spark 20 Pro में 198.8 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Spark 20 में IPS LCD जबकि Spark 20 Pro में LTPS LCD की डिस्प्ले मिलती है।
Any ideas?
एस्पेक्ट रेशियो Spark 20 में 20:9 जबकि Spark 20 Pro में 20.5:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Spark 20 में 6.6 इंचेस जबकि Spark 20 Pro में 6.78 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन Spark 20 में 720x 1612px HD+ और Spark 20 Pro में 1080x 2460px FHD+ मिलता है। Screen to body ratio Spark 20 में 84.98% जबकि Spark 20 Pro में 85.13% मिलता है। बात करें PPI density की तो Spark 20 में 267 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Spark 20 Pro में 396 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Spark 20 में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में सेकेंडरी कैमरा देखने को मिलता है। और Spark 20 Pro की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, मैक्रो कैमरा और आखिर में थर्ड कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Spark 20 में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Spark 20 Pro की बात करें तो उसमें 4 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Spark 20 में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Spark 20 Pro में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और रैम की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो Spark 20 में माली G52 MC2 जबकि Spark 20 Pro में माली G57 मिलता है।
Any ideas?
चिपसेट की बात करें तो Spark 20 में MediaTek Helio G85 और Spark 20 Pro में MediaTek Dimensity 6080 मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 8 GB RAM मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो विकल्प देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही 128 GB 256 GB की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू 1 टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Spark 20 में Android V13 जबकि Spark 20 Pro में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Spark 20 में 4 कलर्स जबकि Spark 20 Pro में 3 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Spark 20 में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 11,999 रुपीस, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 8999 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Spark 20 Pro की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,999 रुपीस, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 16,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Tecno Spark 20 में 8 फ़ायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें Tecno Spark 20 Pro 5G की तो उसमें 7 फ़ायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Spark 20 Pro आगे है, मेन कैमरा में Spark 20 Pro आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Spark 20 Pro आगे है।
Any ideas?
दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y200e 5G है, दूसरा Moto G04 4G है, तीसरा Realme 12 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M14 4G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।